दिव्यलोक से संदेश, प्रिय मालिक Pujya Babuji Maharaj, गुरुवार 4 मार्च 1999 शाम पाँच बजकर तीस मिनट। मनपक्कम में किए जा रहे काम की विशालता के संदर्भ में ध्यान के पूर्व की गई हमारी टिप्पणियों के प्रति बाबूजी ने इस प्रकार से प्रतिक्रिया की। वह जो प्रेम करते हैं वह छोटी-छोटी बातों पर ध्यान नहीं देते हैं। ताजमहल का निर्माण प्रेम करने के लिए एक गीत था। मैं अपने पुत्र की निंदा उस भव्य इमारत के निर्माण के लिए नहीं कर सकता हूँ जो कि एक दिन Sahaj Marg का उच्च स्थान बनेगी। बाबूजी महाराज। शनिवार 6 मार्च 1999 प्रातः दस बजकर तीस मिनट। तुम अभी भी कुछ संदेशों के बारे में बोलने व उन्हें लोगों तक पहुंचाने के प्रति इतना अनुत्सुक क्यों हो? पश्चिम में तुम लोगों को आध्यात्मिकता से संबंधित हृदय की प्रेरणाओं व भावनाओं को प्रकट करने में यह अनावश्यक लज्जा होती है, जबकि इस भयावह दुनिया में यौन हिंसा, नफरत जैसे भद्देपन की इतनी ज़्यादा खुलकर नुमाइश की जाती है। तुम्हें इसके विपरीत तुम्हारे स्वयं की गहराइयों को क्या स्पर्श करता है, यह जताने से डरना नहीं चाहिए। क्या अपने मालिक के प्रति प्रेम व उससे उनके शिष्य पर होने वाले असर से ज़्यादा खूबसूरत चीज़ कोई हो सकती है? अपने हृदय, अपनी आत्मा के द्वारों को खोल दो, संकोची मत बनो। तुम बिना अवरोध के इस खुशबू से अपने आप को भर जाने दो, इस प्रेम में सरोवर हो जाओ। जब तुम कबीर को पढ़ते हो तो क्या वह आत्मा की सबसे ज़्यादा खूबसूरत भावनाओं को और उन सूक्ष्म दशाओं को व्यक्त नहीं करते हैं जो कि तुम्हें अपने साथ बहा ले जाती है? क्या उन्होंने उसे छुपाया था? तुम देखो मेरी बिटिया, हम तुम्हारी शिष्टता की भावनाओं को समझते हैं, पर तुम अपने हृदय को खोलने व प्रेम कैसे किया जाए यह दिखाने से मत घबराओ। प्रेम से प्रेम आकर्षित होता है। हम ऐसी प्रेरणाओं के प्रति उदासीन नहीं रह सकते हैं जब वे सच्ची होती हैं। यह हमारे दिलों को स्पर्श करने का एक अचूक साधन है। हम इस विषय पर वापस आएंगे।
इस बहुत ही महत्वपूर्ण उत्सव की तैयारी के दौरान खासकर अपने हृदय के इन खूबसूरत आवेगों को और बढ़ाओ। इसमें शर्म की कोई बात नहीं है। भले ही तुम वास्तव में यह नहीं देख सकते हो कि सच्चा प्रेम क्या होता है, इसे अपने अंदर छा जाने दो और फिर इसे बिना अत्याधिकता के खुद को प्रकट करने दो, लेकिन बगैर हद से ज़्यादा डरे हुए। प्रेम, समर्पण, विश्वास और सहनशीलता का सहनशीलता एक संपूर्ण इकाई की तरह है। यह अनंत के लिए तुम्हारी संपदा है। इनका अच्छी तरह से ख्याल रखना। हम आज तुम्हें इस बात पर बार बार जोर देकर यही समझाना चाहते थे। कल फिर मिलेंगे। बाबूजी महाराज।